Hello friends, welcome to Mantra video Vidya series. मेरा नाम है रामा। इस ट्यूटोरियल में हम आपको बता रहे हैं सीक्वेंस विंडो में या सीक्वेंस पैनल में ट्रैक्स की संख्या को किस प्रकार बढ़ाया जाता है या घटाया जाता है। बाय डिफॉल्ट ट्रैक की संख्या बढ़ाने घटाने के बताने से पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं, जब नया प्रोजेक्ट आप बनाते हैं या नया सीक्वेंस जब आप क्रिएट करते हैं, उस समय जब आपके सामने ट्रैक्स की संख्या को किस प्रकार निश्चित किया जाता है और कैसे उनको हम टाइमलाइन पर उनकी संख्याओं को निर्धारित कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने आपको बताया था कि जब हम नया सीक्वेंस यहाँ क्रिएट करते हैं, फाइल में जाकर के न्यू में गए और न्यू सीक्वेंस पे क्लिक करें या कंट्रोल एन का प्रयोग करेंगे, तो आपके सामने जो डायलॉग बॉक्स आता है, इस डायलॉग बॉक्स में यहाँ पर तो सीक्वेंस प्रीसेट होता है। तो यहाँ पर आप देखिए आपके सामने जो इसकी डिटेल है यहाँ पर दिया रहता है कि आपके वीडियो ट्रैक्स कितने होंगे, तीन, और कितने ऑडियो ट्रैक्स हैं जो आपके साथ नया जब टाइमलाइन या सीक्वेंस आएगा तो आएंगे। अब इनको हम पहले ही नया सीक्वेंस बनाने से पहले कैसे निर्धारित कर सकते हैं कि हमें इतने ट्रैक्स चाहिए या इतने ट्रैक नहीं चाहिए। तो उसके लिए आप जब ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा ट्रैक्स टैब। ट्रैक्स टैब पे जब हम क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन मिलता है वीडियो ट्रैक्स और ऑडियो ट्रैक्स। तो अब आप यहां से क्लिक करके आप सामने देखिए, यहां पर आठ ट्रैक्स हैं और तीन वीडियो ट्रैक्स हैं। आप यहां पर इनकी संख्या ड्रैग करके, इस ड्रैग एरिया को ड्रैग करके या डबल क्लिक करके यहां पर संख्या को राइट कर सकते हैं कि जब आप नया सीक्वेंस बनाएंगे तो कितने ट्रैक्स ओपन होंगे। तो आप यहीं से निर्धारित कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट तीन ट्रैक आते हैं। इसके अलावा यहां पर आठ ट्रैक हैं। यदि आठ ट्रैक आपको नहीं चाहिए तो जिन जिन ऑडियो ट्रैक्स पे आप क्लिक करेंगे, यहां पर क्लिक करके हम चार ट्रैक चाहते हैं तो इन पे यहाँ क्लिक करके यदि माइनस पे क्लिक कर देंगे तो वो ट्रैक्स डिलीट हो जाएंगे, ओपन नहीं होंगे। यदि आप चाहते हैं कुछ और ट्रैक्स ऐड करना चाहते हैं यहीं से, तो यहाँ पर ऐड बटन है, यहाँ से क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक बटन ऐड हो गया है। हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो चार ट्रैक पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तो यहाँ पर देखें जब आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर तीन वीडियो ट्रैक और चार ऑडियो ट्रैक आएंगे और एक स्टूडियो वाला जो मास्टर ट्रैक होता वो आता है। तो यानी जब आप नया सीक्वेंस क्रिएट करते हैं उस समय निर्धारित कर सकते हैं कि आपके विंडो में कितने वीडियो ट्रैक्स आएंगे और कितने ऑडियो ट्रैक्स आएंगे। ये हमने बता दिया आप नया सीक्वेंस बनाते हैं उस समय डिसाइड करने के लिए। लेकिन हमारी आवश्यकता पहले निर्धारित नहीं हो सकती है कि कितने ट्रैक्स हमें चाहिए और कितने ट्रैक्स नहीं चाहिए। वो तो निर्धारित उस समय होती है जब हम काम करते हैं कि हमें ट्रैक्स की संख्या कितनी चाहिए। वो ट्रैक की संख्या कभी-कभी आपको बढ़ भी सकती है और काम करते करते प्रोजेक्ट को मैनेज करने के बाद, एडिट करने के बाद जब मैनेज करते हैं उस समय हो सकता है आपको ट्रैक की संख्या को कम करने की आवश्यकता हो तो आप कम भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं ट्रैक्स को ऐड करने के बारे में। जब हम ट्रैक्स को ऐड करते हैं तो यहां पर राइट क्लिक करेंगे ट्रैक हेडर में, ट्रैक हेडर एरिया जो ये आपको दिखता है, यहां पर राइट क्लिक करेंगे तो आपके सामने आप सारा ऑप्शन आता है ऐड ट्रैक और डिलीट ट्रैक। यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो आप यहां ट्रैक ऐड, ऐड ट्रैक पे क्लिक करेंगे तो फिर से ये डायलॉग बॉक्स आता है। तो अब आप देखिए यहां पर जब ट्रैक ऐड करते हैं तो कई सारी इंफॉर्मेशन सॉफ्टवेयर आपसे मांगता है। जब ट्रैक ऐड कर रहे हैं तो आप वीडियो ट्रैक अलग डायलॉग बॉक्स है, ऑडियो ट्रैक्स का अलग है और ऑडियो सब मिक्स ट्रैक अलग है। तो सब मिक्स मिक्सिंग करने के लिए हम जब यूटिलाइज करते हैं तो उसका ट्रैक अलग होता है। यहां पर आप निर्धारित कर सकते हैं आपको वीडियो ट्रैक्स कितने चाहिए और ऑडियो ट्रैक्स कितने। इसके अतिरिक्त आपको एक और इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ती है, प्लेसमेंट। जो आप ट्रैक ला रहे हैं वो ट्रैक किस पोजीशन पे आएगा। जैसे चार ट्रैक तो ऑलरेडी आपके पास हैं, तो ये ट्रैक कहां पर आएगा, after one track, after video two track या आफ्टर थ्री ट्रैक या आफ्टर फोर ट्रैक। जिस ट्रैक के पर आप क्लिक करेंगे तो नया वाला ऐड वाला ट्रैक है उसके बाद ही ऐड होगा। जैसे आपने यहां पर तीन क्लिक किया तो तीन के बाद में ही ये ट्रैक ऐड होगा ऊपर। ये दो करेंगे तो ये दो और तीन के बीच में आएगा। उसका नाम तो ऑटोमेटिकली यहां पर सीक्वेंस वाइज हो जाएगा, लेकिन जो नया ट्रैक ऐड होगा इन दोनों के बीच में ही ऐड होगा। तो यहां पर यह ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप किस क्लिप के बीच में या किस ट्रैक के बीच में आप ट्रैक चाहिए, लेकिन नया ट्रैक ऐड करने पर जब आप किसी दो ट्रैक के बीच में आपने ट्रैक ऐड करते हैं तो उस समय यदि आपने कंपोजिटिंग कर रखी होगी तो उस समय प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, क्योंकि यहां पर जब ट्रैक मैटे वगैरह का यूज करते हैं तो वहां पर टारगेट ट्रैक होता है कि आप किस ट्रैक को टारगेट करते हैं। तो यदि आपने बीच में कोई ट्रैक ऐड कर दिया तो वो आपका कंपोजिशन जो बना रखा है कंपोजिट मोड के द्वारा या ट्रैक मैटे के द्वारा, वहां पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इसको सदैव ध्यान से ही आप किस ट्रैक के बाद लाना है तो वो आपको यूटिलाइज करना पड़ेगा अपनी आवश्यकता अनुसार। आप ऑडियो ट्रैक चाहिए या नहीं चाहिए उसको आप ये देख लीजिए। यहां पर आपके सामने ऑप्शन होता है ट्रैक कैसा चाहिए, स्टैंडर्ड चाहिए, 5.1 चाहिए, एडेप्टिव चाहिए या मोनो चाहिए। यहाँ चार अन्य ऑप्शन है टाइप ऑफ ट्रैक्स, स्टैंडर्ड जहाँ नॉर्मली हम लोग यूज करते हैं, और प्लेसमेंट, इसमें भी आपको ऑडियो ट्रैक की प्लेसमेंट के बारे में ये जानकारी ले रहा है कि कहां पर आपको ट्रैक ऐड करना है, राइट। तो ये इतनी जानकारी आपको यहां पर देनी पड़ती है ऑडियो ट्रैक्स के लिए। इसी प्रकार डिलीट ट्रैक पे जाएंगे तो डिलीट ट्रैक के ऑप्शन यहां पर आपको सामने आते हैं।
कि ऑल वीडियो ट्रैक्स जो एम्प्टी हैं, ऑल ऑडियो ट्रैक जो एम्प्टी हैं, या आप यहां सेलेक्ट कर सकते हैं किस ट्रैक को डिलीट करना है। यहां पर वो सेलेक्ट कर सकते हैं ट्रैक, इनको चेक करना होता है। उसके बाद आपको यहां ऑप्शन मिलते हैं, ऑल एम्प्टी ट्रैक करना है या किसी पर्टिकुलर नंबर को आप डिलीट करना चाहते हैं, तो यहां पर ऑप्शन आपको वो ऑप्शन भी मिलते हैं डिलीट करने के लिए। आप सेलेक्ट करेंगे तो वो ट्रैक डिलीट हो जाएगा। जैसे हम यहाँ चार नंबर करते हैं और डिलीट कर देते हैं, इसको अनचेक करते हैं तो ऑडियो डिलीट नहीं होगा। तो आप देखिए केवल वीडियो ट्रैक डिलीट हुआ है। यहाँ पर ऐड करने के लिए यहाँ जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐड ट्रैक करेंगे तो ऑटोमेटिक Track Add हो जाएगा। यहाँ Track Add, देखो यहाँ पर दो ऑप्शन है ट्रैक के लिए। यदि आपने इस ब्लैंक एरिया पे क्लिक किया तो यहाँ ट्रैक ऐड ट्रैक आता है तो आपसे ऑप्शन पूछेगा और संख्या पूछेगा कितने करना है। यदि आपको केवल ऐड करना तो उस ट्रैक पे क्लिक करिए जहां ऑलरेडी ट्रैक है। यहां ट्रैक करेंगे तो यहां पर देखिए दो ऑप्शन है, ऐड ट्रैक एंड ये ऐड ट्रैक्स। ऐड ट्रैक का मतलब है एक ट्रैक ऐड होगा और ऐड ट्रैक्स मतलब है आप एक से ज्यादा ट्रैक ऐड करना चाहते हैं। यहां पर दो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, सिंगल ट्रैक ऐड करने के लिए और मल्टीपल ट्रैक ऐड करने के लिए। सिंगल ट्रैक डिलीट करना है या संख्या को निर्धारित करना है, नंबर निर्धारित करना है, कौन सा आपको डिलीट करना है। यहां पर ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिक ऊपर ऐड हो जाएगा। डिलीट करेंगे जो सेलेक्ट होगा, जिस पे आपने राइट क्लिक किया होगा वो ट्रैक डिलीट हो जाएगा। इसके अलावा सीक्वेंस में जब जाते हैं तो यहां पर भी आपको ऑप्शन मिलता है track adds and delete adds का ऑप्शन यहां पर भी मिलता है, यहां से आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको कोई ट्रैक ऐड करना है तो सबसे अच्छा और आसान तरीका होता है क्लिप को आप ऊपर रख लीजिए, ऐसे ट्रैक ऑटोमेटिक ऐड होता चला जाएगा। देखिए ये इस तरीके से ट्रैक ऐड हो जाएंगे। तो ऑडियो वीडियो ट्रैक को ऐड करना हो तो सीधे उस एरिया में जाके क्लिप ड्रॉप ड्रॉप कीजिए, ऑटोमेटिक ट्रैक ऐड हो जाएगा। डिलीट करने के लिए right click delete track, right delete tracks, delete tracks पे क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको ऑप्शन देना होगा कि कौन सा ट्रैक डिलीट करना चाहते हैं, या राइट क्लिक करके डिलीट ट्रैक पे क्लिक कर सकते हैं। तो इस प्रकार टाइमलाइन पर आप भी अपनी आवश्यकता अनुसार ट्रैक्स को ऐड कर सकते हैं, उनको डिलीट कर सकते हैं और अपने एलिमेंट्स को या कंटेंट को अपनी आवश्यकता अनुसार मैनेज किया जा सकता है। इस ट्यूटोरियल में इतना ही।
Thank you for watching. तो आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए, सीखते रहिए और अगले वीडियो तक रामा की राम राम।